दोस्तों दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं EOI यानि यह गुलगाओं रियल स्टेट के अंदर एक ट्रेंड है और आज तक जितने भी प्रोड़क्ट पिछले 4-5 साल के अगर हम बात करें तो ज्यादा तर जो डवलोपर हैं वो EOI की कंसेप्ट के उपर प्रोपटिया वो सेल करते हैं तो आज के इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं कि यह EOI क्या होता है और कब कस्टमर EOI दे सकता है EOI से डवलोपर को कितना बेनिफिट है और EOI से कस्टमर को कितना बेनिफिट है और EOI से प्रोपटि करिदनी चाहिए या आप रेरा की प्र fundable है और क्या EY एक legal है तो हम सभी topic के ऊपर आज यहां पर discuss करने वाले है कि what is EY सबसे पहले हम इसको समझ लेते हैं कि यह क्या है इसको बोला जाता है expression of interest यानि आपने किसी भी property के अंगर परना interest है वो show किया है इसको हम example के साथ discuss करते हैं माल लीजिए एक एक्स developer है ठीक है उसने एक property start करी तीन करोड रुपे ठीक है उसने बोला कि भाई मेरा है property का जो रेरा है वो जो रेरा है वो received होगा अप्टर थ्री मंत के अंदर ठीक है और आप्टर थ्री मंत के बाद यह जो property rate के उपर करें दूँ मैं इस property के अंदर इस developer की यह जो property है तीन क्रोर की मैं इसमें अभी EY दे देता हूँ यानि आपने इस property के अंदर एक है इंट्रेस्ट है वो show कर दिया और आपने इसके अंदर एक EY अप्लिकेशन न वो फिल कर दिमा लिए पांच लाक रुपे आपने अभी यहां दे दिये तो आपका जो rate है जो EY का वो यह वाला जो rate है वो fix हो जाएगा इसको बोलते हैं कि कोई भी property के अंदर आप एक present के अंदर जो rate है उसके अंदर अगर आप कोई token देते हैं EY application फिल करते हैं तो उसके अ लोन छोने से पहले product के अंदर आपने एक interest show कर दिया जिन मैं इसको खरीजना दाता हूं तो आपने EY application है वो दे दिया यह इसके अंदर आगी तो इसको बोला जाता है EY तो गुरगाओं की real state market के अंदर अभी आपनी recently काफे ऐसे product जो चल भी रहे हैं और जो लोन छोके भी मदलब end हो चुके तो वो जो concept आए वो EY का ही concept आए उसके अंदर आता है कि क्या इसके अंदर जो EY है customer कब दे सकता है यह हम discuss कर सकते है कि इसके अंदर customer है वो कब EY दे सकता है तो इसमें कोई timing नहीं होते इसमें EY आप RERA से पहले दे सकते हैं यानि जब product loan हो जाता है official और मा लेजे किसी unit के प्रोजेक्ट के अंदर आपकी 100 unit है ठीक है EY लिया उन्होंने EY से पहले ही जो product loan चुआ उससे पहले ही यह 1000 unit है अब इसमें न दो बाते होते हैं अब जो यह 1200 unit हैं इसके अंदर EY दो तरीके की होती एक तो होती है bankable यानि कोई developer उसको bankable कर रहा है एक होती है non bankable अब इसमें तो non bankable के चक्कर में तो आप कितनी EY द announcement होता है जब officer तो उसके पहले ही देना होता है अगर माल इसे non bankable दी है तो आप कितनी EY दे दो ठीक है और अगर bankable जा रही है तो developer भी यह बता होगा कि आपके जो unit है वो कितनी sold हो चुकी है तो उसके हिसाब से developer EY है वो select करता है पर यह उसको लेनी है आगे नहीं लेनी है तो यह dependent करता है उसके बाद देखते हैं कि क्या EY से developer को EY से जो developer है उसको कितना benefit होता है यानि EY से developer को benefit होता है जो इसमें ना दो तरीके की बाते आती है कि पहले जब product launch किये जाते थे वो direct rara के उपर होते थे जैसे मालेजिए कि इसी product आज रेरा आ गया तो उसने जो launch कि दिया मालेजिए उसने 12,000 रुपे का rate है वो launch कर दिया और जिसने खरीदना चाया वो खरीद लिया तो यह product तकरीबन तकरीबन 5-6 महिने तक है वो चलते थे तो developer का जो time हो ज्यादा लगता था इसको बेचने के लिए और किसी भी परकार के कोई ज्यादा offer वगारा वो नही होते थे और property को research करने में customer के पास time होता था अब क्या हो गया है कि developer ने क्या किया है कि वहीं मैं है एक EY है वो ले रहा हूं यह डेट आएगा जी 12,000 रुपे गा तो मैं आज इसको है साड़े 10,000 रुपे EY के ऊपर है ना customer को दे देता हूं तो यह customer का EY benefit हो गया यानि 1500 र कि उसकी जो property है वो कितनी मतलब मिकने वाली है उसका कितना interest लोग show कर रहे है उस property के अंदर तो जैसे ही developer को यहां यह पता होगा कि साड़े 10 में माले उसने property है जो EY हो ले लिया और इस product के अंदर है ना वो 500 unit है total और इसके पास जो EY है 10,000 के rate में साड़े 10 के rate में उसके पास property में जो EY है वो 2000 EY है वो आग चुकी है अब developer क्या करेगा कि जब product को launch करेगा न तो यह direct 500 unit नहीं open करेगा लेकिन बजार को दिखा देगा जी उसने तो 500 unit है वो बेच लिए बर यहां पर क्या करेगा इसमें से 100 unit या 1500 unit वो अपने पास रखेगा बट बजार को नहीं इससे developer को benefit होता है क्योंकि जब इसके अंदर लोगों को यह पता होगा कि इस product कोई की तो value बहुत अच्छी है लोगों ने यहां पर interest वो बहुत अच्छा सोग किया हो तुरंत बजार में कर देगे 100% sold out तो यहां पर यह net है वो developer फिर आगे भेंगे rate बेचेगा यानि जो य अच्छा रपाई वो यहां कर लेगा हो सकता है यह ओपर rate में जाके आगे भी इसको बेच सकता है यहां पर जो इवाई का जो benefit है उस developer को बहुत ज्यादा होता है ठीक है अब बात करते हैं कि जो यूवाई का जो benefit है वो customer को होता है या नहीं होता है उसकी उपर बात कर दें इसका भी एक example ले लेते हैं एक X product है ठीक है जी उस product के अंदर 1000 unit है ठीक है मैंने एक example ले रहा हूं कोईसी मैं product का या किसी उसका नहीं मन ले रहा हूं एक X product है जी उसके अंदर 1000 unit आपकी हो गई उस product के अंदर ही total 1000 unit है अब एक मैं यानि current time का मैं ले लेता हूं जी उस product के तो अंदर आज़ का रहुआज और उसको जो लॉन्स प्राइटट है जी है आपका बारह जार लॉपने का कॏ कि यह जो रहेट है यह ओउआई प्रासु को जब ठ्रेइभा यह है जब जब इस प्रोडड़क्र से पहले के ठीक है तो अब माले जे कस्टमर है जी उसने इस प्रोड़ेट के अंदर अपना इंट्रेस्ट वो सो किया है और कस्टमर का जो रेट है माले जे ये यूनिक की वैल्लू हमने तीन क्रोड यहां पे दिखा दी लॉंचिंग प्राइज दिखा दिया जी साड़े तीन क्रोड यहां पर एक रीक है वह आपका सुरू हो जाता यानि जहां भी आप्व में डूल यह दो यह है कि आप एक रीष्क में बगयर कुछ चीजे देखे बगयर लेयाओट देखे बगयर इसके बाद अगर हम प्रोड़ेट को महेंगी है तो हम खृद रहे हैं तो हम खृद तीन करोड के उपर क्योंकि हमने लेडाउट को देख लिया जी साइट को देख लिया हमने साइट प्लान को देख लिया एक्चुल कार्पेट एरिया देख लिया ठीक है यह सब चीजे देखने के बाद हम इस रेट के उपर खरीगते हैं तो हमें 2000 रुपे महेंगी खरीदना चाहते हैं अगर आप ले आउड देखेंगे तो क्या पता आपका बजट है वो पचास लाज रुपे महंगा आपके बजट से आप बहार के ली जाए और अगर बजट के अंदर लेना चाहते हैं तो जी यह प्रोपर्टी आपके अंदर है अब मैं इसमें एक टूप प्रोपर्टी आगे चाढ़े तीन क्रोड की होगी तो यह तीन क्रोड वाले के लिए यह बैनिफित है ठीक है यह फासलड है कि व्यारे और आप इससेoti का लियावट देखे विगायर हिए प्रोपर्टि के अंदर हो रहे हैं तो आपका कहीं कहीं आप यह तो इसका मैं आग property के अंदर enter होना चाहिए नहीं होना चाहिए यह भी थोड़ा सा जादा तर लोग थोड़ा गबराते हैं क्यों कि ज़्याधा तर जो developer है वो EY Rera से पहले ही bankable कर लेते हैं तो उसमें लोग गबराते हैं कि उनको क्या करना चाहिए लेकिन उसमें क्या के ल शाय रहा जो आपने एक परॉडक्त के एंदर आपने P cheque लिया है तो आपने प्रोपरिक्टी के अंदर है वह लगा दिया थिक है तो ओब स्वन भील्रेट है है अप्रॉरा जी आपके सांवें आपन होती है तो आप कहते होई ये प्रोड़क्त मुझे मुझे नहीं पसंद आया, ठीक है, तो जो EY आपने दी है, वो 100% आपके वापिस अकाउंट के अंदर refund हो जाती है, ठीक है जी, ये कोई गुर्मेंट के अंदर नहीं आती, ठीक है जी, कोई गुर्मेंट का क्लोवर नहीं है, कि ये गुर्मेंट नहीं बना रहा के नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि EY डेवलोपर ले सकता है, इंटर शो करवा सकता है, तो आप EY को से मान सकते हैं, क्योंकि आप 100% जो EY है, वो आपकी refundable होती है, यहाँ आपके नहीं कितना ही पैस आना है, तो वो bankable उसी time करेंगे, क्योंकि उनके पास, क्योंकि non bankable check मान लीजिए, एक customer है, उसने एक check X broker को दिया, एक check Y broker को दिया, एक check उसको दिया, अलोटमेंट लेने के चक्कर में, तो यहाँ पे तो customer तो एक है, एक unit करीने वाला, लेकिन उसने जो check है, वो तीन broker को द हुआ, इसको देवलोपर है, उसको idea हो जाता है, कि आपकी property ओलडी बिख चुकी है, तो आप उसको high rate के अंदर, या extra charges है, वो लगा सकते हैं, तो इसमें क्या है कि developer game खेल जाते है, उनको benefit है, वो हो जाता है, पहले जब product बिखते थे, तो तकरीबन एक एक डेट एक साल तक product बिखते रहते थे, युगि उस time इस type की चीज़े नहीं हुआ करते थी, आज क्या है कि supply है ना, जो supply बजार में, वो कम हो गई है, demand बढ़ गई है, कोई भी product आता है, उसमें 400-500 unit आती है, कई product हो में तो 200-200 unit हो जाती है, बाइर ज़्यादा होते हैं, तो यानि high rise में ना, आपके जो unit हैं, वो कम हो गई है, पहले product आते थे, तो 1500-2005,000, ऐसे unit आते थे, तो बिखता रहता था, पोजेशन तक product, तो अब क्या है कि अब तो पहले बिख जाता है, तो EY के अंदर आप benefit लिए ले सकते हैं, कि आप एक तो price आपका लोग हो जाता है, दूसरा आप जब EY है, वो scam नहीं है, वो safe है, अगर आप दूसरे तरीके से देखेंगे, तो scam है, इस हिसाब से देखेंगे, तो सही है, क्योंकि अगर property आपके हिसाब से है, तो सही है, अगर property आपके against है, तो वो scam है, क्योंकि हम कभी भी अपनी गलती को कभी सिविकार नहीं करते हैं, अगर हम एवाई के अंदर जा रहे हैं तो हम अपने रिस्क के अकोडिंग जा रहे हैं अधरवाई तो डेवलोपर तो कहते हैं जी आप रेरा के ऊपर प्रोपर्टी ख्रीद हैं सब कुछ देखें लेकिन उस टाइम का जो रेट होता है वो अलग होता है उस टाइम जब हम ख्रीद देखा कि उसका benefit developer देगा लेकिन जब रेरा के उपर आप जाते हैं तो आपकी preference है वो बाद में जाते है आपको अच्छी unit नहीं मिल पाती है आपको rate भी वो नहीं मिल पाता है आपको allotment करी बार तो मिली नहीं पाती है आपकी choice कि कि आपको कौन सी unit चाहिए वो unity नहीं मिल करते हैं रेरा रिशीव्ड है रेरा हैं उनके पास और वो कुछ औं-कुछ आपको स्क्योक की टाइब के अंदर कुछ रीतन में देचें ताकि आप जो उपर जो ट्रस्ट कर रहे हैं वो चीज आपको सही जगे लगा रहे हैं नहीं लगा रहें कई बार बजार के अंदर भी पिचिंग कर देते हैं लोग कि कहते कुछ और है फिर मिलते नहीं है कुछ इस तरीके की चीज़ी बजार में हो जाते हैं कई बाद तो आप भी अपनी प्रोपर्टी कुछ ऐसे कंपनी लिस्टिट कंपनी के साथ आप जूरें जिसके अंदर आपकी जो अमाउंट है जो आपक किस हिसाब से चलती है किस हिसाब से कब प्रोपर्टी बाई करनी चाहिए तो mostly आपके जो डाउट है वो आपके खतम हो गए होंगे तो दोस्तों फिर भी अगर कोई ऐसे डाउट रहते हो और कोई प्रोपर्टी अगर आपके प्लान की हुई है तो आप कोंटेट कर सकते हैं मिल सकते हैं हमारी टीम से और डिस्करिस्टन के अंदर आपको गूगल फॉर्म मिलेगा उसको आप फिल करके अपने रिक्वार्मेंट है वो पूर्ट कर सकते हैं हमारी टीम आपको तुरंट पोल करेगी थैंक दोस्तों